आज हम सीखने जार है mean deviation in discrete series from median सबसे पहले x and frequency दौनों आपको question में given रहेगा इसको solve करने से पहले सबसे पहले हम formula लिख देंगे submission f divided by total number of frequency और बहुता इस अलग बुक में आपको submission f भी मिलेगा दौनों का इसका मतलब है total number of frequency submission of f and this n means total number of frequency both are same so median find करने के लिए discrete series में सबसे पहले cumulative frequency find करेंगे cumulative frequency कैसे निकालते हैं पता है आपको अगर नहीं पता है तो आई ये देखिए कैसे निकालते हैं 4 सेम आजाएगा 4 प्लस 7 11 11 प्लस 9 20 20 प्लस 18 38 38 प्लस 15 53 53 53 प्लस 10 63 63 प्लस 5 68 टोटल कीजिए इसका यहां पर एक चीत ध्यान देने वादी बात ती है लास्ट नंबर ओफ क्युवलेटिव फिक्वेंसी एंड टोटल ओफ फिक्वेंसी बोथ आर सेम एवरी ताइम मेडियन फाइंड करने के लिए फार्मूला 25 थाइंड वक्यौ बोड़ेंस। the item N कितना है हमारा 68 68 plus 1 divided by 2 34.5 the item 34.5 is the item अब क्या करना है 34.5 कौन सी cumulative frequency में लाए करता है अब इसको find करना है 4 में नहीं जाएगा 11 में नहीं जाएगा 20 में नहीं जाएगा 38 में 34.5 लाए करता है 53 तो बहुत बड़ा है so therefore 34.5 लाएंट लाएंट 38 Cumulative frequency 38 इसके सामने क्या है X में हमारे पास 24 24 is the median अब क्या करना है deviation निकालेंगे deviation कैसे निकालेंगे आएए देखते 6-24 6-24 12-24 12-24 18-24 minus 6 minus minus is coming but this is absolute sign यह हम पहले भी सीख चुगे कि यह absolute sign है और इसमें हमको minus plus ignore करना है 24-24 0 30-24 6 36-24 12 12 24-42 18 अभी क्या करना है formula की requirement को पूरा करना है submission FD FD निकालने के लिए frequency और deviation को आपस में multiply करेंगे 4 x 18 72 7 x 12 84 9 x 6 54 0 15 x 6 90 10 x 12 120 5 x 18 90 इसका टोटल करेंगे अब क्या करेंगे mean deviation mean deviation निकालेंगे mean deviation का formula kork अड़की यूर श्याह journey अबके टी श्याहरा यूरा अचिके यूरा अड़के करेंगे समिशन FD कितना है हमारा 510 टोटल नमबर ओफ फिक्वेंसी देट इस 68 कैलकुरेट कीजिए बस जगे नहीं है तो मैं इधर लिख देता हूं कैलकुरेट कीजिए 7.5 सबस्क्राइब 9.5 डशें 9.6 जा बेड्स 10.6 तो 11.7 तो 12.1 इसी देड्स 12.2 तो 14.5 तो 15.6 तो अभी कभी-कभी आपको coefficient of MD जो exam में पूछ लिया जाता है, तो देखेंगे coefficient of MD कैसे निकालते हैं MD कितना है हमारा? 7.5 divided by median, median कितना था हमारा? 24 calculate किजिए 7.5 divided by 24 decimal को यहां लेंगे 24, 48, 72 3 time now 3 0 1 24 6 and 0 2 that is enough otherwise it will go in on 0.312 that is coefficient of MD 0.312 0.312 0.312 co-deficient of MD I hope you like this video, if you like, please subscribe and share. Bye! flow क seus थ Ke सब्स्वार दि क क सन्वेंग झाल